My YouTube dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, जैसा कि देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जो OFSS का जो फर्स्ट सिलेक्शन मेरिट लिस्ट जारी हुआ था फ्रेंड, वह ग्यारह आठ दो हज़ार बाईस देख सकते हैं 2022 को फर्स्ट सिलेक्शन मेरिट लिस्ट जारी किया गया था। ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट लगातार कमेंट कर रहे हैं कि सर क्या हमारा फर्स्ट सिलेक्शन मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है तो क्या सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम आ सकता है। तो चलिए फ्रेंड, बहुत सी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहें और ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए, जैसा कि देख सकते हैं कि OFSS का जो फर्स्ट सिलेक्शन मेरिट लिस्ट जारी किया गया था उसका लास्ट डेट पच्चीस आठ दो हज़ार बाईस रखा गया था और ऐसे में दो दिन और बढ़ाया गया था फ्रेंड कॉलेज वेरिफिकेशन के लिए, यानी सत्ताईस आठ दो हज़ार बाईस को देख सकते हैं कॉलेज वेरिफिकेशन के लिए भी डेट को रखा गया था। तो चलिए, ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर सेकंड मेरिट लिस्ट कब जारी होने वाला है, क्या सेकंड मेरिट लिस्ट में कितना कटअप रहेगा फ्रेंड, क्या हमारा मनपसंद कॉलेज मिल सकता है। बहुत सारी जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं। देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पे दिया गया है कि विद्यार्थियों द्वारा नामांकन के बाद ही स्लाइड अप का ऑप्शन दिया जाता है। देख सकते हैं कि अगर आपका फर्स्ट कॉलेज नहीं मिला है फ्रेंड तो नामांकन के बाद ही यहाँ पे स्लाइड अप का ऑप्शन दिया जाता है। देख सकते हैं जिन विद्यार्थियों का प्रथम चयन सूची में नाम नहीं होता है, जिन विद्यार्थियों का प्रथम चयन सूची में नाम नहीं होता है फ्रेंड, उनके लिए विकल्प भरने अथवा पूर्ण विकल्प में परिवर्तन कर, करने के लिए ग्यारह आठ से अठारह ये पच्चीस कर दिया गया था फ्रेंड, पच्चीस आठ दो हज़ार बाईस तक डेट दिया गया था। ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट लगातार पूछ रहे थे कि सर मेरा आईडी पासवर्ड खो गया है तो हम परिवर्तन नहीं किए हैं, क्या हमारा सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम आ सकता है? तो जी, तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं फ्रेंड कि अगर आपका आईडी पासवर्ड खो गया तो कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड। अगर आप दस ही कॉलेज दिए हैं तो आपका सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम जरूर आएगा, क्योंकि देख सकते हैं इस बार जो सेकंड मेरिट लिस्ट है फ्रेंड इसमें कटअप काफ़ी कम जाने वाला है। जिन स्टूडेंट का नंबर कम है फ्रेंड उनका भी सिलेक्शन इस मेरिट लिस्ट में होने वाला है। जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया है कि जिन विद्यार्थियों का प्रथम चयन सूची में नाम आ गया है, अगर आप किसी कारणवश एडमिशन नहीं लिए हैं फ्रेंड तो उनका सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा। यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से यह साफ साफ बता दिया गया है कि अगर आप प्रथम चयन सूची में नाम आया है, अगर आप एडमिशन नहीं लिए हैं तो आपको सेकंड मेरिट लिस्ट में चांस नहीं दिया जाएगा। अब आपको स्पोर्ट राउंड का इंतजार करना पड़ेगा, बीच में कोई ऑप्शन नहीं है फ्रेंड। यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से साफ साफ बताया गया है, क्योंकि देख सकते हैं ग्यारह आठ से लेकर पच्चीस आठ काफ़ी ही लंबा डेट को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यहाँ पे रखा था। और ऐसे में काफ़ी सारा स्टूडेंट लगातार कमेंट कर रहे थे फ्रेंड कि क्या एडमिशन ले ले सर, हमारा तीसरा कॉलेज है, पाँचवा कॉलेज है। तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दिए थे फ्रेंड कि आपको एडमिशन के बाद ही स्लाइड अप का ऑप्शन दिया जाएगा। तो चलिए, अगर आप एडमिशन ले लिए थे फ्रेंड तो आपको स्लाइड अप का ऑप्शन दिया गया था। अगर आप स्लाइड अप कर दिए हैं तो आपका मनपसंद कॉलेज मिल जाएगा। तो चलिए अब सेकंड मेरिट लिस्ट की बात की जाए तो सेकंड मेरिट लिस्ट फ्रेंड है जो देख सकते हैं कि आज 28 तारीख है फ्रेंड, और 28 तारीख हो सकता है 2 बजे के बाद आपका सेकंड मेरिट लिस्ट जारी किया जा सकता है, क्योंकि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से जानकारी यही निकल कर आ रही है कि 28 तारीख को ही सेकंड मेरिट लिस्ट जारी होने वाला है। तो चलिए बहुत ही जल्द आपका सेकंड मेरिट लिस्ट आने वाला है फ्रेंड। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं कि सेकंड मेरिट लिस्ट आते ही आपको जो स्कूल कॉलेज है फ्रेंड उसमें आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। इसके लिए आपको देख सकते हैं कि जो प्रथम चयन सूची के अनुसार जो डॉक्यूमेंट लगा था फ्रेंड वह सेकंड मेरिट लिस्ट में उसी डॉक्यूमेंट के साथ ही आपका एडमिशन होने वाला है। आपका जिस भी स्कूल कॉलेज में कटअप जाता है आपको एडमिशन लेना होगा। अगर आपका मनपसंद कॉलेज नहीं मिलता है फ्रेंड तो आपको स्लाइड अप का ऑप्शन दिया जाएगा, एडमिशन लेने के बाद ही दिया जाएगा, क्योंकि इसके बीच में कोई भी ऑप्शन नहीं दिया जाता है स्लाइड अप का। तो चलिए उम्मीद करते हैं फ्रेंड कि आप सबको फर्स्ट कॉलेज ही मिले। तो बहुत ही जल्द सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी होने वाला है और यह बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से लगातार ऑफिशियल न्यूज है फ्रेंड, और इसी के माध्यम से हम आपको बताते हैं। तो चलिए सेकंड मेरिट लिस्ट जारी होगा तो वीडियो के माध्यम से आपको बता देंगे कि इस तरह से download करना है और कब लास्ट डेट है फ्रेंड, कितना कटअप गया है, कौन सा डॉक्यूमेंट लगने वाला है, सब जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।